आज हम पनीर पराठा बना रहे हैं, जिसके लिए हम सबसे पहले आठा गुंदेंगे, आठा चाहिए हमें 1 कप, मैदा 1 कप, नमक 1 टी स्पून, कुकिंग ओयल 2 टीब स्पून, अब हम पराठे के लिए आठा गुंदेंगे, आठा डालेंगे 1 कप, मैदा 1 कप, नमक 1 टी स्पून, कुकिंग ओयल 2 टीब स्पून, पानी के साथ हमने आठे को गूनना है, पनीर को हमने ग्रेट किया है 1 कप, नमक 1 टी स्पून, लाल मिरज का पाउडर 1 टी स्पून, मैंगो पाउडर 1 टी स्पून, हरी मिर्चे 1 टेब स्पून, बारीक चॉप की हुई, हरा धनिया आधा कप, बारीक कटा हुई, पनीर को हमने कदुकस कर लिया है, एक कप पनीर लेंगे, इसके अंदर हमने नमक डालना है 1 टी स्पून, लाल मिरज का पाउडर डालना है 1 टी स्पून, आम चूर डालना है, मैंगो पाउडर 1 टी स्पून, हरी मिर्चों को हमने बारीक काट लिया है, एक टेबल स्पून, हरा धनिया डालेंगे, आदा कप बारीक कटा हुआ, अब हमने सारी चीजों को अची तरह से मिक्स कर देना है, अब पनीर हमारा रैडी है, प्राठे में भरने के लिए, अब हम आठा लेकर पेड़ा बनाएंगे, आठे को बून कर हमने आदे खेंटे के लिए रख दिया था, पेड़ा बनाकर रोटी को हमने गोल बेल लेना है, अब हमने इसके अंदर पनीर रखना है, पनीर का हमने छोटा से पेड़ा बना लिया, अब सारी साइटों से पकड़ कर रोटी को हमने बंद कर देना है पूरी रोटी को इस तरह से पकड़ कर एक पोटली की शकल दे दे अच्छी तरह से बंद कर देना है फिर हमने हातों की मदद से तोड़ी सी पड़ी कर देनी है रोटी अब हमने इसको बेल लेना है रोटी को तवा हमारा करम हो चुका है अब हमने पराठे को तवे पर डाल देना है आख को हमने मीडियम रखना है पहले हम एक साइट पकाएंगे फिर हम दूसरी साइट पकाएंगे पराठे की पराठे पर अब बबल बनने लग गए है अब हमने इसके उपर पटर लगा देना है बटर को हमने मैल्ट कर लिया है अब हमने इसकी साइट चेंज कर देनी है और दूसरी साइट पर भी बटर लगा देना है अब हमने पराठे की साइट केंज कर देनी है अब हमने पराठे की साइट कर देनी है अब हमने पराठेfik आप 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 पराठा हमारा तैयार है अब हमने इसको एक प्लेट में निकाल लेना है अब हमारे बहुत ही मज़ेदार पनीर के पराठे तैयार है आप ही बनाईए, खुद दिखाईए, सब को खिलाईए, अगर आपकी कोई फर्माईश है तो आप मेरे फेस्बुक पर मैसिज करें या इस वीडियो पर कॉमेंट्स करें, मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, अगर आपको ये रेश्पी पसंद आए तो थम्स आप दें, थे मेरे UCода, मेरे शुण्द आपकी करें, अगर मेरे बनादस है तो जगिलाग मेरे तो आपकी करें, अगर आपकी करें, आपकी को आपकी करें